हेलो गाइज वालकम बैक टो अनेदर वीडियो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ ब्लॉच की नेक डिजाइन जिसके लिए मैंने अस्तर और मेंट फैप्री को यहां कट करके इस तरह से रखावा है ब्लॉच की लेंद यहां पर मैंने 15 इंचिस की रखी है देंगे हमा मैं वही हमें शौलडर को यहां पर सिकंस इंचिस करए नेक के लिए हम यहां पर तरह से बाक्स बना देना है और फिर यहां पर हमें इस तरह से कव शेंप देना है नेक यहां से हमें total आपको blouse की जितनी length रखनी है वो मार्क कर ले तो मैं 11.5 inches पर माख करूँगे हैं आप और यहां से हमें 5 inches पर इस तरह से मार्क करना होगा और इसकी center हमें ले लेनी है और इसे आपको जितने depth देनी है उसके recording यहाँ पर mark कर ले तो मैं यहाँ पर 3.5 inches पर mark कर रही हूँ और इसे इस तरह से हमें round shape देना होगा तो यहाँ से भी अब हमें एक छोटी सी round shape देनी है तो चलिए यहाँ पर भी हम 2 inches पर से mark करेंगे और इस तरह से यहाँ पर भी round shape दे देंगे तो अब हम इसे cut कर लेंगे तो हमने इसे अभी पूरा यह cut नहीं किया है क्योंकि इसे अच्छे पर से बठा के हम सिलाई कर लेंगे और फिर हम जो कौन है वह हम cut करके बाद में अलग कर लेंगे तो इस तरह से हम अब बठाएंगे और neck पे हम सिलाई लगा लेंगे तो चलिए हम सिल लेते हैं ऐसे क्योंत कर लेंगे यहां पर हमने नेकिस लाई तो कर लिए अब जो एस्टा फब्रीक है वो कट कर लेंगे हम और जो यहां पर हमने जोइंट्स रखा था वो भी हम कट कर लेंगे नेकी जो इस्टा फब्रीक है वो कट कर लेने के बाद हमें इस तरह से चुट चुट लगा लेना होगा और फिर हम इसे सीधा कर लेंगे कौन को आप किसी भी नोखिली चीज से अच्छे से निकाल ले और फिर हम सारी फ हम इसमें यह संबोशय लगए तो चली कि अम लगा लेंगे तो यह बहुत ही अराम से आपके नेक नच purely लग जाएगी अव च् यहां पर मैंने पूरे नोगमें जाएप लिए इसे अरफे कर लेंगे और फिर पूरे नेक पर उस्टा लगा लेंगे तो यहां मैंने इसे पुरे विस लाइ लगा लिया और आयन करके अच्छे से बठा लिया था अब दोनु साइट की हमें यहां पे टक्स लगा लेनी होगी टक्स के लंबाया फोरीन एफ इना हाफ इंचिस तक रखें और तक्स लगा लेने के बाद लीची की अब हम पट्टी को अंदर के और फूल्ड करेंगे और इस तरह से सिल लेंगे और इसे तयार कर लेंगे है तो यहां पर हमने यह पटी को त्यार कर लिया हैं तो अब हम 5 डिजाइन बनानी है जिसके लीए हमें यहां पर यह नेक की मार्किंग alan होगी तो यह 3 इंचेस आ रहा है हमें 1 इंचेस एस्टाल लेना होगा तो यहां पर मैंने इस्टा जो बचावा कपड़ा वो लिया है और इससे हम इस तरह से 4 फोल्ड कर लेंगे तो 3 इंचेस है तो हम यहां पर लगभग 2 इंचेस पर मार्क करेंगे मिन्स जब इसे हम पूरे इसे तीर्शा शेप में माक कर लेना है तो चलिए इसे अब हम कट करेंगे तो इसे जब हम इसे खोलेंगे तो यह हमें कुछ बर्फी शेप में मिलेगा अब हम इसमें वही समोसे लगाने वाले हैं इस समोसे वाला हम को हमें पकार कोगा यह और विसे फिनिशिंग लिए अंदर की ओर फोल्ड करके थो lesser कि टो चलिये इसे हम इस तरह से अदर क्यों करें गे और फिर चारो और स्लया लगा लें आ तो यहां पे मैंने चारो और इसे सिल लिया है अब हम इसे में फैब्रिक में इस तरह से बठा करके सिल लेंगे और थोड़ा सा मारजीन रखेंगे ताकि हम इसे सीधा कर सके अच्छे से सीधा करके अब जो हमारा जो मारजीन रखा था हमने वह हम सिल लेंगे तो अब ही हम इसे सीधा करके अभी सिल करके साइट कर लेंगे अब हम उपर की साइट में डोरी लगाने वाले हैं तो उसके लिए मैंने यहां पर दो स्क्वेर पीसे कट किया वाई हैं यहां हमने डोरी लीवी है और यहां हम इस तरह से इसमें लटकन लगाएंगे तो दोनों डोरी में हम इसी तरह से लटकन लगा करके तयार कर लेंगे अब यहां पर जो एस्ट्रा फैब्रिक होगा वह हम अच्छे से कट करके और इस डोरी को सिधा कर लेंगे तो इस तरह से डोरी हम सीधा कर लेंगे अब सबसे पहले हमें यहां पर डोरी लगानी है तो उपर की साइड में हम डोरी लगाएंगे तो दोनों डोरी को हम कौन में बठा करके इस तरह से सिल लेंगे तो यहां पर मैंने डोरी तो लगा ली है अब जो हमने वर्फी शेप पना के रखा हुआ है फैब्रिक का वह हम अब बठा कर लेंगे तो यहां पर मैंने इसे पिन अप कर लेंगे और दूसरे साइड को हम इस तरह से बठा करके पर चिल लेते हैं और जो हमने पिन आप किया था उसे भी हम इस तरह से सिल के तयार कर लेंगे तो जो इसने धागा होता है वह बहुत ही अच्छे से कट करें इससे आपका जो ब्लॉच का लुक आएगा बहुत ही प्रोफेशनल तरीके का आएगा तो यहां पर हमने ब्लॉच का यह डिजाइन बना के त्यार कर लिया है यह बहुत ही उनिक डिजाइन है होग आपको पसंद आया होगा और पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक किचेगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिचेगा तैंक यू